तो जैसे कि हम लोग पिछले वाले वीडियो में देखा था और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो कोयला था उससे हम लोग का कौन-कौन से पदार्थ का निर्माण होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए तो कोक का नाम आप लोग सुने होंगे, ठीक है। और वैसे हम लोग यहाँ पे फोटो देने की कोशिश करेंगे और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कैसे इसका निर्माण। तो कोक जो है वो एक पत्थर जो कोयला होता है, जो कोयला होता है सिंपली को वायु की अनुपस्थिति में गर्म करने से अर्थात बंद रिटॉर्ट में, मतलब एक बर्तन होता है, ठीक है। रिटॉर्ट का मतलब समझते हैं, ऐसे लोहा का ही बर्तन होता है, ठीक है। उसमें पत्थर कोयले के भंजक स्रवन से अवशेष के रूप में प्राप्त होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ठीक है, वो जो कोयला होता है उसको एक बंद रिटॉर्ट में डाल दिया जाता है उसमें, और उसमें भंजक स्रवन अर्थात उच्च ताप पर उसको गर्म किया जाता है, जिससे वो जो है वो अपघटित हो जाता है, ठीक है। उसी को ऐसी क्रिया को हम लोग भंजक स्रवन बोलते हैं। तो इससे अवशेष के रूप में प्राप्त होता है कौन, कोक होता है, ठीक है। यह एक कड़ा सरंध्र एवं काला पदार्थ है, मतलब सरंध्र का मतलब वो उसमें रंध्र होगा, ठीक है, छिद्रयुक्त होगा एवं वो काला पदार्थ है। यह कार्बन का एक लगभग शुद्ध रूप है, ठीक है। लगभग जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं पचासी से नब्बे परसेंट कार्बन विद्यमान रहता है। यह बिना धुएं के जलता है, अतः यह एक अच्छा ईंधन है, लेकिन ईंधन के रूप में इसका व्यापक उपयोग नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि नहीं होता है क्योंकि यह महंगा होता है। कोक के मुख्य उपयोग हम लोग देखेंगे और ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा कि पहला आपका है कि घरों एवं कारखानों में जलावन के रूप में इसका उपयोग होता है। और धामन भट्टी यानी जो बड़े-बड़े भट्टी होते हैं जहाँ पे लोहा बड़े-बड़े धातुओं को पिघलाया जाता है, तो उसमें लौह अयस्क को लोहे में अपचयित, अपचयित करने में इसका यूज किया जाता है। तीसरा में भाप अंगार गैस यानी इसको वाटर गैस यानी पानी जल, जिसका फॉर्मूला होता है C O plus H two होता है, ठीक है। तो इसको बनाने में एवं प्रोड्यूसर गैस बनाने में होता है। और कोक के रूप में कार्बन एक काफ़ी महत्वपूर्ण औद्योगिक ईंधन है, ठीक है। कोक के उपयोग का दूसरा महत्वपूर्ण फायदा यह है कि यह धुआं रहित है, मतलब हमने देखा पीछे धुआं नहीं इसमें होता है, धुआं रहित ज्वाला के साथ जलता है। अतः कोक का व्यापक उपयोग धातुओं को उनके ऑक्साइड एवं सल्फाइड अयस्कों से प्राप्त करने में तथा इस्पात बनाने में होता है। तो धातु का जो है अयस्क होता है वो ऑक्साइड या सल्फाइड के रूप में होता है, तो इसको अयस्कों अयस, अयस्कों से प्राप्त करने में तथा इस्पात बनाने में होता है। अब हम लोग देखेंगे दूसरा, वहाँ पे देखें कोयला को जब उसको मतलब भंजक स्रावन किया जाता है यानी भंजक आसवन बोलेंगे, तो उस समय उसका कोक भी प्राप्त होता है और कोल गैस भी होता है। कोल गैस हम लोग आगे देखें, कोल गैस यहाँ पे सेकेंड नंबर अलकतरा, अलकतरा सभी लोग देखे होंगे, ठीक है। तो अलकतरा काले रंग का गाढ़ा द्रव्य होता है जो कोयले के भंजक स्रवन में उद्गर नली जो होता है ग्राहक नली टाइप से होता है। अभी उसका जो पूरा जो विधि होता है, क्रिया विधि और उसका जो सिस्टम होता है वो होता है, ठीक है, वो हम लोग आगे देखेंगे, अभी एट क्लास में इतना ही है। तो इसकी जो पेंदी होता है, जो नली होता है, उसके पेंदी में एकत्र होता है, ठीक है। यह अनेक कार्बनिक यौगिकों का मिश्रण होता है जिसकी अप्रिय गंध होती है। प्रभाजी स्रावन द्वारा अलकतरा से कई रासायनिक यौगिक पृथक किया जा सकता है। अब हम यहाँ पे प्रभाजी स्रावन क्या है, तो ये भी एक प्रकार का प्रक्रिया है, औद्योगिक प्रक्रिया है, जिसमें मिश्रण अवयवों को अलग किया जाता है, ठीक है। तो इसमें रासायनिक यौगिक को अलग किया जा सकते हैं, यानी पृथक में अलग होता है, जैसे बेंजीन, टोल्यून, टोल्यून और फिनॉल, एनिलीन, नेफ्थैलिन, नेफ्थैलिन आदि। अलकतरा से प्राप्त उत्पादों का उपयोग औषधियों के निर्माण में, संश्लेषित संश्लेषित रंजक बनाने में, में रंग और पेंट बनाने में और विस्फोटक बनाने में बनाने में, ठीक है, सुगंधित द्रव्य बनाने में, प्लास्टिक बनाने में और फोटोग्राफी के द्रव्य बनाने में और छाजन डालने वाले द्रव्य बनाने में, बर्निश तैयार करने में तथा अन्य अन्य कार्यों में किया जाता है अलकतरा का ये उपयोग था। दिलचस्प बात यह है कि शलभ यानी मॉथ अर्थात कपड़ों का जो कीड़ा होता है उसको अन्य कीड़ों को विकर्षित अर्थात अलग करने वाली नेफ्थैलिन का यहाँ पे फिगर दिया हुआ होगा, ठीक है, जिसको रखा जाता है जब कपड़े रखा जाता है उसके साथ में, कि गोलियाँ भी अलकतरा से ही प्राप्त होती है, किंतु आजकल ये रासायनिक यौगिक पेट्रोलियम से प्राप्त किए जाते हैं। इन दिनों सड़क पक्कीकरण में अलकतरा के बदले पेट्रोलियम उत्पाद बिटुमेन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। बिटुमेन एक रासायनिक है, अब इसी का उपयोग किया जाता है, पेट्रोलियम उत्पाद है ये, ठीक है, अलकतरा का स्थान पे। और फाइनली यहाँ पे देखिए तीसरा में कोल गैस है। तो जैसे कि कोयला को जब जलाया जाता है तो दो चीज़ मिलता है हमारे पास, एक यहाँ पे जो शुरू में देखे कोक और कोल गैस भी मिलता है। तो कोयला से कोक प्राप्त करने के दौरान जो है वो कोल गैस प्राप्त होती है। यह कार्बन मोनोऑक्साइड यानी देखिए सी ओ कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका परसेंटेज भी हम लोग दे देंगे, आपको दिख भी रहा होगा। हाइड्रोजन और फिर मीथेन यानी सी एच फोर का मिश्रण, इसकी तीनों अवयव, एक कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और मीथेन, ये तीनों अवयव अवयवी गैस से ज्वलनशील होती है तथा इनके जलने पर काफ़ी उष्मा पैदा होती है। इसलिए इसलिए कोल गैस एक अति उत्तम ईंधन है। कोल गैस का उपयोग पहले घरों, शहरों और कल कारखानों में रोशनी करने में होता था। यहाँ पे सर्वप्रथम 1910 में लंदन की गलियों में तथा 1920 के आसपास न्यूयॉर्क की गलियों में रोशनी करने के लिए इसका उपयोग किया गया था और 1950 तक ये मुंबई की गलियों में रोशनी करने के लिए इसी गैस का इस्तेमाल किया जाता था। कोल गैस में अल्प मात्रा में असंतृप्त और एरोमेटिक यानी जो सुगंधित होता है असंतृप्त का मतलब हुआ कार्बनिक यौगिक जिसमें एक से अधिक बंध हो, ठीक है। और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जैसे एथीन हो गया, बेंजीन हो गया, नेफ्थैलिन हो गया आदि, ये सब सुगंधित सुगंधित मतलब हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। कि बाष्प की उपस्थिति के कारण इसकी ज्वाला में प्रकाश उत्पन्न होती है। आजकल इसका उपयोग प्रकाश के स्रोत के रूप में नहीं बल्कि ऊष्मा के स्रोत के रूप में किया जाता है। कोयला संसाधन संयंत्रों के निकट स्थित उद्योग में ईंधन के रूप में तथा कई धातु कर्मियों उपचारों में उपचायक के रूप में कोल गैस का उपयोग किया जाता है। अब हम लोग पेट्रोलियम देखेंगे तो अभी आप लोग सभी को पता होगा पेट्रोलियम जब जो अरब साइड होता है ना उधर इसका उत्पाद ज़्यादा होता है अरब में। तो हम जानते हैं कि हालांकि हालांकि गाड़ियों जैसे मोटरसाइकिल, स्कूटर, कार आदि में तथा भारी मोटर गाड़ी जैसे कि ट्रक, बस, ट्रैक्टर आदि में क्रमशः पेट्रोल एवं डीजल का ईंधन के रूप में उपयोग होता है। पेट्रोल और डीजल प्राकृतिक संपदा से प्राप्त होते हैं जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। पेट्रोलियम एक काला चिपचिपा एवं अरुचिकर यानी बदबूदार गंध वाला द्रव है जो जल से हल्का तथा उसमें अविलेय होता है। जल से हल्का होता है और जल में घुलता नहीं, वो तैरते रहता है, ठीक है। जल से हल्का हल्का होने के कारण हल्का होने के कारण यह जल के ऊपर तैरता रहता है। आज के संसार में पेट्रोलियम आधुनिक सभ्यता की रक्षा रस्सी है, लाइफ लाइन है ना, अधिकतर चीज़ इसी से होता है। वास्तव में किसी देश की अर्थव्यवस्था काफ़ी हद तक उसके पेट्रोलियम धन पर निर्भर करती है। यही कारण है कि पेट्रोलियम को काला सोना कहा जाता है। पृथ्वी के भू स्तर के नीचे अनेक भागों भागों में एक विशेष गंध वाला काले रंग का चमकीला द्रव पाया जाता है, जो पृथ्वी के बाहर आते ही तेल जैसा गाढ़ा चिपचिपा द्रव बन जाता है। यही द्रव पेट्रोलियम या फिर कच्चा तेल कहलाता है। यह भूगर्भ में अप्रवेश शैल यानी कि चट्टान होता है उसमें उसके नीचे छिद्रयुक्त शैल स्तर में रहता है। चूँकि यह भूगर्भ से बालू शिला की परतों को खोदकर निकाला जाता है, अतः इसे पेट्रोलियम कहते हैं। पेट्रोलियम देखिए यहाँ पे दो शब्दों, ग्रीक भाषा के दो शब्दों पेट्र, पेट्रा और जिसका मतलब होता है चट्टान और ओलियम का मतलब होता है तेल, ठीक है, से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है चट्टानों का तेल। पेट्रोलियम में विभिन्न हाइड्रोकार्बन के मिश्रण के अलावा कुछ नाइट्रोजन एवं गंधक सल्फ यानी कि सल्फर के यौगिक भी रहते हैं। और ये आपका पेट्रोलियम की उत्पत्ति, प्रकृति में पेट्रोलियम की उत्पत्ति, तो यहाँ पे अभी तक यह निर्धारित नहीं हो पाया कि पृथ्वी के अंदर पेट्रोलियम की उत्पत्ति कैसे हुआ। इस संबंध में समय समय पर अनेक सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। आजकल ऐसा विश्वास है कि पृथ्वी में पेट्रोलियम का निर्माण तथा उसका कच्ची अवस्था में परिरक्षण सूक्ष्म समुद्री पौधों और समुद्री जीवों के मृत अवशेषों से हुआ था। लाखों वर्ष पूर्व ये मृत अवशेष समुद्र की तलहटी पर पंकील अवसादों में बैठ गए थे। जो अवसाद होते हैं, ठीक है, जो मतलब समुद्र के धारा के द्वारा जो लाकर साइड में रखा जाता है, तो उसमें बैठ गए थे। लंबे समय तक इन अवशेष अवशेषों पर अवसाद तथा वायु की अनुपस्थिति अनुपस्थिति में और प्राकृतिक उत्प्रेरक की उपस्थिति में अधिक दाब और उच्च ताप के कारण इनके आंशिक अपघटन के फलस्वरूप पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, इस प्रकार से बिना दाब बिना वायु के मतलब अधिक दाब और उच्च ताप के कारण बिना वायु वायु की अनुपस्थिति में इसका ऐसा रूप हो गया। ठीक है, और इसके अंदर जो है अपघटन के फलस्वरूप पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस का उत्पत्ति हुआ। इसलिए पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस को जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं। आश्चर्य की बात यह है कि यह पेट्रोलियम ईंधन होते हुए भी स्वयं नहीं जलता है। यहाँ पे हम लोग देखें पेट्रोलियम का खनन किस प्रकार से होता है। एक्चुअली देखिए, पेट्रोलियम भंडार पृथ्वी के अंदर 5000 से 15000 फुट तक की गहराई में अपरवेश शैलों के नीचे पाया जाता है। यह कभी-कभी समुद्र तल के नीचे 5000 फुट की गहराई में पाया जाता है। इस द्रव के ऊपर बाष्पशील हाइड्रोकार्बन का मिश्रण गैस के रूप में पाया जाता है। ठीक है, पाया जाता है जिसे प्राकृतिक गैस कहते हैं। मशीन द्वारा भूमि एवं अपरवेश चट्टानों में छेद करके उसमें लोहे की नली डाल डाल देते हैं तथा पंप की सहायता से तेल भंडार से तेल की पृथ्वी की सतह पर तेल को पृथ्वी की सतह पर खींचते हैं। इनको इनको हम लोग तेल कूप कहते हैं। कभी-कभी प्राकृतिक गैस के दाब के कारण भी इन नलियों नलियों से तेल बेग के साथ बाहर बाहर आने लगता है। यहाँ पे देखिए खनिज तेल का निकालने वाला ये उपकरण यहाँ पे है ये, और नीचे प्राकृतिक गैस यहाँ पे जैसे कि हमने ऊपर देखा जो जो मतलब कि पदार्थ होता है उसके ऊपर प्राकृतिक गैस होता है। ये सरंध्र चट्टाने हैं, यहाँ पे चट्टान है और यहाँ पे आपका खनिज है और इस यहाँ पे नीचे आपका जल है और यहाँ पे अरंध्री चट्टाने हैं। तो इस प्रकार से कुछ होता है पेट्रोलियम का खनन। ठीक है, ऊपर से इस प्रकार से रॉड डाला जा रहा है, नली डाला जा रहा है। ठीक है, ठीक है, तो यही यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखेंगे। और अब कमेंट कीजिएगा तो इसका क्वेश्चन आंसर का सीरीज भी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, तो यहाँ पे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, वैसे हम लोग इस इसको धीरे धीरे यहाँ पे इसको ख़त्म कर देंगे और साथ में क्वेश्चन आंसर भी देखेंगे। तो चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलता है आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।